Hello guys, myself Vaibhav, स्वागत है आपका Kampher में। तो आज का फैक्ट है कि आज हम लोग अपने घरों में Lpg cylinder का खाना बनाने के लिए तो उपयोग कर रहे हैं। तो क्या कभी आपने नोटिस किया है कि जो LPG cylinder का जो टॉप के हिस्से में जो तीन स्ट्रिप्स होती हैं, उनमें से एक स्ट्रिप पर एक कोड लिखा होता है, जैसे कि B nineteen A eleven C twenty three. Now my question is, इस कोड का मतलब क्या है? Don't worry, मैं बताता हूँ। जो ये फर्स्ट अल्फ़ाबेट्स होते हैं जैसे कि ए बी सी डी, ये मंथ को रिप्रेजेंट करते हैं। फॉर एग्जांपल ए रिप्रेजेंट करता है January to March, B represent करता है April to June, C represent करता है July to September and D represent करता है अक्टूबर टू दिसंबर। तो जो बाद के जो नंबर्स होते हैं वो ईयर्स को रिप्रेजेंट करते हैं। फॉर एग्जांपल मान लो एक स्पेसिफिक सिलेंडर पे लिखा है सी ट्वेंटी थ्री, तो इसका मतलब है कि उस स्पेसिफिक सिलेंडर की 2023 की जुलाई टू सितंबर तक सर्विसिंग की जानी चाहिए, यानी कि उसकी एक्सपायरी डेट ये है। और जब इसकी जांच की जाएगी तब इस पर एक नई डेट आ जाएगी। अगर आपको कोई ऐसा सिलेंडर मिल जाता है जिसकी डेट पुरानी हो चुकी है तो आप एजेंसी में जाकर एक नया सिलेंडर ले सकते हैं बिना किसी हिचकिचाहट के। क्या आपको ये फैक्ट इससे पहले पता था? Answer in comment section and if you like the video and sure to hit the like, subscribe and share button.